Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z. मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एक नई रिक्रूटमेंट जारी कर दी गई है और दोस्तों आपका आवेदन आज से स्टार्ट कर दिए गए हैं। सत्ताईस चार दो हज़ार इक्कीस से आवेदन सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस तक आपका आवेदन चलने वाला है। ये रिक्रूटमेंट दोस्तों जूनियर एसोसिएट्स के तरफ से जो कि आपकी जारी की गई है। यहाँ पे दोस्तों आपके जो SBI क्लर्क के अंदर क्या क्या क्वालिफिकेशन है, नोटिफिकेशन आपका आउट कर दिया गया है। नोटिफिकेशन दोस्तों आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, नोटिफिकेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, आपको टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है, आप जो आवेदन किस प्रकार से कर पाएंगे, किस प्रकार का क्या सिलेबस रखा गया है, एज लिमिट क्या रखी गई है, सब कुछ जो कि इसके वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। और दोस्तों आप किसी एक रिक्वेस्ट भी रहती है, आप वीडियो को लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, आने वाले सभी कैंडिडेट तक जानकारी पहुंच पाए। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए स्क्रीन पे जल्दी से सभी candidate. SBI clerk junior associates online form 2021 दोस्तों आज से आवेदन स्टार्ट हो गए हैं और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट डेट देख लीजिएगा। स्टार्ट डेट सत्ताईस चार दो हज़ार इक्कीस और सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट होगी। प्री एग्जाम डेट जून के अंदर कंडक्ट करवाया जाएगा। मेन एग्जाम जो होगा वो इकतीस सात दो हज़ार इक्कीस को यानी जुलाई में कंडक्ट करवाया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें आपकी एप्लीकेशन फ़ी की, तो आपका एप्लीकेशन फ़ी जो कि दोस्तों रखा गया है एससी और एसटी और पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट है उनके लिए नील है, यानी जिनको कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी। जो candidate U R U R E W S OBC के अंदर है उन कैंडिडेट से साढ़े सात सौ रुपये फी मांगी गई है। पेमेंट मोड आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं या ऑफलाइन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें आपके एज लिमिट की, तो दोस्तों आपका एज लिमिट जो हो यहाँ पे एक चार दो हज़ार इक्कीस से यहाँ पे काउंट किया जाएगा। मिनिमम एज दोस्तों बीस ईयर है, मैक्सिमम ईयर यहाँ पे अट्ठाईस ईयर है। एज रिलैक्सन भी दिया गया है, पर रूल के हिसाब से आप उस नोटिफिकेशन को रीड कर लीजिए अच्छे से, आपको टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ पे बात करें क्वालिफिकेशन की कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए, तो ग्रेजुएशन एनी डिग्री आप कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, अपीयर कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको जो डिग्री वहां पे दिखानी पड़ेगी जब आपका यहाँ पे फॉर्म जो आपको जो कि कंडक्ट होगा एग्जाम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि आपकी Vacancy जो कि पाँच हज़ार पोस्ट टोटल रखी गई है और किस स्टेट में कितनी Vacancy है आप अच्छे से इनको देख लीजिए। यहाँ पे अलग अलग स्टेट की अलग अलग Vacancy है। टोटल पोस्ट की बात करें तो आपके पाँच हज़ार टोटल पोस्ट जो कि रखी गई है।
नेक्स्ट यहाँ पे बात करें SBI clerk 2020 यहाँ पे 21 सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों आपका पहले प्री एग्जाम कंडक्ट होगा, फिर मेन एग्जाम कंडक्ट होगा। उसके बाद अगर हम बात करें आपके ऑब्जेक्टिव टेस्ट की, तो 100 मार्क्स का आपका जो कि टेस्ट होने वाला है। हम बात भी करेंगे डिटेल से भी कि किस प्रकार का आपका नेगेटिव मार्किंग भी आपकी रखी गई है दोस्तों। यहाँ पे जो कि वन बाई फोर का आपका नेगेटिव मार्किंग है। प्री प्री एग्जाम की बात करें तो आपका यहाँ पे सिलेबस लिख रखा है English, numerical aptitude, reasoning aptitude. यहाँ पे दोस्तों बात करें आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन की, तो ये नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके 100 नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे। और नंबर ऑफ यहाँ पे मार्क्स देखें तो 100 नंबर का पेपर होगा, एक घंटे की टाइम ड्यूरेशन होगी। फेज सेकंड आपका जो कि मेंस एग्जाम कंडक्ट होगा, इसमें जनरल आएगी। यहाँ पे जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस यानी 50 क्वेश्चन होंगे, जनरल इंग्लिश के 40 क्वेश्चन होंगे, क्वांटिटी एप्टीट्यूड के 50 क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग एबिलिटी या कंप्यूटर जो एप्टीट्यूड है उसके 50 क्वेश्चन होंगे। इस प्रकार से आपका यहाँ पे टोटल ये 60 नंबर के होंगे, ये 50 नंबर के होंगे, 40 और यहाँ पे 50। और टाइम ड्यूरेशन आपको 2 घंटे 40 मिनट आपको दी जाएगी टोटल मार्क्स। और दोस्तों डिटेल से आप नोटिफिकेशन को पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट जानकारी थी वो यहाँ पे मैंने मेंशन कर दी है। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं, आपकी ऑनलाइन जो वेबसाइट है यहाँ पे आपको फिलअप करना पड़ेगा। नोटिफिकेशन के अंदर आपको ऑनलाइन वेबसाइट भी दे रखी है, किस प्रकार से आप आवेदन करेंगे। यहाँ पे दोस्तों एक जो कि हैंड रिटन आपको नोट्स भी वहाँ पे प्रोवाइड करना है। यहाँ पे आपका नाम ऑफ कैंडिडेट नाम डालना है, डीओबी डालना है, फिर ये आपको पुट करना है। अगर दोस्तों आप एलिजिबल हैं, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पे दी गई है, तो आप दोस्तों यहाँ पे आप जो आकर आवेदन कर सकते हैं SBI clerk के अंदर। और दोस्तों 5000 पोस्ट जो कि रखी गई है, आवेदन डेट भी आप ध्यान रखें। और दोस्तों यही जो कि आपको इम्पोर्टेंट जानकारी थी जो कि मैंने क्लियर कर दी है और आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। और कोई भी आपकी क्वेरी हो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो वहां पे आपकी क्वेरी कंप्लीट कर दी जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।